बट गाड़ी उनके हाथ से निकल गई और सीधी लगी सौ की स्पीड पे फेंसिंग में।
मैं तो एक ही बार में गाड़ी में बैठूँगा और मैं सीधे हरियाणा पहुंचूँगा।
तो लगभग 16 घंटे मैंने कंटिन्यूस Driving की थी, ना मैंने कुछ खाया ना मैंने कुछ पिया।
कैसे हो कैसे घूम गई गाड़ी?
तो आज मेरा फोर्थ एंड last day है ऑफ this trip. Delhi से मैं गया था, Gurgaon से गया था, आ, Spiti valley via Chandigarh and Shimla. ये रूट कैसे है वो सब सारी चीजें मैं आपको बता दूँगा। और फोर्थ डे में क्या क्या हुआ वो सब मैं आपको चीजें बता देता हूँ। टाइटल में क्या था, थंबनेल में क्या था, वो सब चीजों से रिलेटेड। तो जिन्होंने मेरे तीनों पार्ट देखे हैं उनको पता है, जिन्होंने नहीं देखे हैं टॉप राइट कॉर्नर में one by one description box में भी तीनों वीडियोस के लिंक मिल जाएँगे, वो सब देख लेना, आपको थोड़ी हेल्प मिलेगी। रूट कैसा है, रोड कैसा है, कैसा है, टूटे फूटे पड़े हैं, सिंगल डबल रोड, वो सब। अभी मैं बताता हूँ मेरा last day कैसा था रिटर्न जर्नी का। डेढ़ बजे लगभग मैं निकला था चीचम ब्रिज से, जो कि kaza से भी आगे है बीस किलोमीटर, ठीक है। वहाँ से मैं निकला था डेढ़ बजे, फिर मैंने kaza क्रॉस कर दिया, मैंने रेकोंग, नाको, टाबो ये सारे क्रॉस कर दिए। रात को बारह बजे मैं एंटर हुआ shimla में। कंटिन्यूअस मैंने Driving करी, बीच में सिर्फ गाड़ी में एक बार मैंने जो गाड़ी में पेट्रोल भरवाया था, टंकी फुल करवाई थी, उसके लिए मैं रुका था। अदरवाइज कंटिन्यूअसली लगभग साढ़े दस ग्यारह घंटे मैंने गाड़ी चलाई थी। मैं बीच में कहीं नहीं रुका। Shimla में भी रुकने का मेरा प्लान नहीं था, वो मैंने ड्रॉप कर दिया। तो मुझे लगा कि अब मैं shimla आ ही गया हूँ तो मैं अपने घर ही चलता हूँ। जैसे मैंने थर्ड पार्ट में ऐसे गलती से बोल दिया था कि अब मेरे को ऐसा लग रहा है मैं सीधे हरियाणा खींच दूँगा गाड़ी, तो मैंने अल्टीमेटली फोर्थ, मतलब फोर्थ पार्ट ये last day में मैंने वही किया।
मैं बोला मनाली वा-, मनाली वाला रास्ता भी बंद है, क्या करूँ, shimla ये वाला टूटा फूटा रास्ता है, साठ सत्तर किलोमीटर में तो मेरा खून पी लेगा। मैं तो एक ही बार में गाड़ी में बैठूँगा और मैं सीधे हरियाणा पहुंचूँगा।
और मैंने सोचा चलो अब मैं घर चलता हूँ। बारह बजे shimla में एंटर हुआ और लगभग साढ़े चार बजे तक फिर से मैंने कंटिन्यूस Driving की, मतलब मैं रुका नहीं था shimla में कहीं भी। तो, अ, साढ़े चार बजे के आसपास मैं एक सौ बावन डी पे चढ़ चुका था, जो कि अम्बाला टू नारनौल वाला रास्ता है, जो मेरे घर के आसपास ही है। जींद के आसपास फिर ऐसा हो गया था, अ, after sixteen hours of continuous driving, लगभग साढ़े पाँच सौ छह सौ किलोमीटर मैंने गाड़ी चलाई थी, जिसमें साढ़े पाँच सौ किलोमीटर सिर्फ पहाड़ों की Driving थी। तो लगभग सोलह घंटे मैंने कंटिन्यूस Driving की थी, ना मैंने कुछ खाया ना मैंने कुछ पिया, सिर्फ गाड़ी में ही फ्यूल भरवाया था। जींद के पास मैं पहुँच गया था तो साढ़े चार बजे का टाइम था। मुझे ऐसा लगा कि मतलब वो वक्त ऐसा हो गया था, मेरे को ये पता है मेरी गाड़ी चल रही है रोड के ऊपर, सौ की स्पीड के ऊपर है, बट मैं फोकस नहीं कर पा रहा था क्योंकि सोलह घंटे कंटिन्यूस Driving काफी चीज होती है। तो मैंने हाईवे से एग्जिट लिया, वो जो एग्जिट बने होते हैं वहाँ पे मैं फ्रेश हुआ, फिर मैंने अपनी नींद ली पीछे दो घंटे लेट के, सीट, अ, जो है मैंने फोल्ड कर रखी थी, दो घंटे मैं वहाँ पे लेटा। तो यहाँ तक का मैं आपको trip का पूरा बता देता हूँ, Brezza का Accident का भी बताने वाला हूँ। तो मुझे तो कोई दिक्कत नहीं, मेरे को गाड़ी खींचनी खींचनी थी, मैं पहाड़ों में ड्राइव नहीं करने वाला था रात को, लेकिन मेरे को ऐसा हो गया था बस मुझे अब यहाँ से निकलना है। अ, रोड काफी ज्यादा खराब थे, अब लोग कहेंगे कि ये तो होता है पहाड़ों में, वॉश ऑफ हो जाते हैं, तो हाँ वो चीज़ सही है, मुझे निकलना था, that's it, my opinion, मेरा पर्सपेक्टिव, मुझे निकलना था, मैं निकल गया सोलह घंटे ड्राइव करके।
बढ़िया थी जर्नी, रिटर्न जर्नी मेरी जल्दी निकली। अब मैं बताता हूँ वो Brezza वाले Accident का। साढ़े चार बजे मैं सोया, मेरी आँख खुली साढ़े छह बजे के आसपास। मैं गाड़ी आगे मैंने बढ़ाई तो देखता हूँ कि एक Brezza निकली है जस्ट मेरे आगे फ्यूल पंप से। अब तुम भगवान का इसको इशारा मान लो कुछ भी, जैसे ही वो गाड़ी फ्यूल पंप से निकली तुरंत मेरी आँख खुली और मैंने अपनी गाड़ी आगे बढ़ाई। ठीक है, Brezza की स्पीड उसकी काफी थी, सौ पे तो मैं ही चल रहा था, वो मेरे से भी आगे थी, तो वो सौ के पार थी। थोड़ी देर में मैं देखता हूँ कि यार वो गाड़ी एक बार लेफ्ट में थी, उस गाड़ी की लाइट मुझे दिखी है राइट में गई, फिर वो वापस लेफ्ट में गई। मैं देख रहा यार ये क्या हुआ, मेरे दिमाग में कोई इंस्टा रील आ गई। मैं बोला यार ये तो Accident के केस में होता है। तो फिर मैंने देखा कि यार गाड़ी का Accident हो गया। मैंने तुरंत कैमरा ऑन किया और मैं गाड़ी के नज़दीक गया, मैंने उसके आगे अपनी गाड़ी खड़ी कर दी। तो फिर मैं देखता हूँ कि गाड़ी से ना धुआँ निकल रही है, एयर बैग दोनों खुल चुके थे, वो एयर बैग की हवा थी, एसी की पाइप्स भी टूट गई थी शायद, तो एसी की गैस वगैरह लीक हो गई थी। बट ये जो धुआँ है ये एयर बैग का था मेनली। गाड़ी से मैं उतरा, मैंने उनको पूछा कि गाड़ी में कितने लोग हो, सब ठीक हो कि नहीं हो। गाड़ी का फ्रंट राइट व्हील सस्पेंशन को साथ लेके टूट के डिवाइडर में गिर गया था, क्योंकि गाड़ी डिवाइडर की जो फेंसिंग है उससे कोलाइड हुई थी। ये आप थोड़ा अगर मैं धीरे करके दिखाऊं तो इसमें देख रहे हो गाड़ी फेंसिंग से आके लगी है। और फिर मैंने ओनर से बात की, वीडियो तो मैं नहीं रिकॉर्ड कर पाया उसके बाद, तो मैंने ओनर से बात करी कि क्या हो गया, कैसे Accident हुआ, क्या हुआ,
कैसे हो, कैसे घूम गई गाड़ी? क्या आ गया? कुतरे आ गया, ब्रेक मार दिए, ब्रेक मार दिया आपने।
तो वो आ गया था और गाड़ी थी सौ के पार, तो उन्होंने इमरजेंसी ब्रेकिंग कर दी थी। और वो कई बार नहीं होती है, स्टीयरिंग हाथ से निकल गया, क्या करा, टर्न कर पे थी गाड़ी, क्या हुआ don't know, but गाड़ी उनके हाथ से निकल गई और सीधी लगी सौ की स्पीड पे फेंसिंग में। फ्रंट व्हील हमने उतर के देखा, सस्पेंशन शॉकर के साथ ही टूट के फेंसिंग में गिर गया। उसको घसीट के मैं लाया और मैंने उस गाड़ी की डिक्की में रखा। गाड़ी का एयर बैग खुल गया था, गाड़ी फ्रंट लगभग राइट पूरा डैमेज हो चुकी थी। ये जो थे गाड़ी के ओनर, इनकी बेटी साथ थी, तो वो काफ़ी घबरा गई थी, इनफैक्ट दोनों ही काफ़ी घबराए हुए थे। तो फिर मैंने इनको बिठाया, जींद की गाड़ी थी, जींद में मैंने इनको छोड़ दिया, तीस पैंतीस किलोमीटर वहाँ से था। फिर इन्होंने मतलब मेरे को पूछा, चाय पानी के लिए भी पूछा, मुझे पेट्रोल के पैसे के लिए भी पूछा। मैं बोला ये सब मेरे किसी काम के नहीं है, आप लोग सेफ हो, अपना ध्यान रखो, अपनी गाड़ी का ध्यान रखो। बाद में उस वक्त तो ये लोग वहां से चले गए, गाड़ी को बाद में रिकवर करवाया होगा, क्योंकि घर जाना जरूरी था, सुबह छः बजे का टाइम है, कौन ही इनके लिए रुकता। तो मैंने सोचा चलो मैं छोड़ देता हूँ आपको आपके घर। तो मैं घर छोड़ के वापस एक सौ बावन डी पे चढ़ा, तो दो घंटे मेरे इसमें लग गए थे। तो फिर मैं अपने घर पहुंचा लगभग साढ़े नौ पौने दस के आसपास। तो ये था मेरा trip का last day. टोल वगैरह मैंने देखे नहीं कितने के लगे, पेट्रोल मैंने देखा नहीं, आठ नौ हजार का तो पेट्रोल पिया होगा। जहां भी गाड़ी की आधी टंकी हो रही थी मैं फुल करवा रहा था। तो last day का बस इतना ही है, ठीक है।
मैं सीधा अपने घर आ गया और मैं बड़ा खुश। मम्मी का रात में कॉल आया दस बजे के आसपास की रूम ले लिया। मैं बोला हाँ मैं आराम कर रहा हूँ, मैं थका हुआ हूँ। और उस वक्त मैं ड्राइव कर रहा था। अगर मैं उनको बता देता कि मैं पूरी रात ड्राइव करने वाला हूँ तो उनको टेंशन रहती, तो मैंने उनको बताया नहीं। ये वीडियो लंबी हो जाएगी अगर मैं आपको सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताने लग गया कि दिल्ली से जाना है तो किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, रूट कौन सा अच्छा है, टाइम कौन सा अच्छा है, वेदर, बर्फ, फ्यूल, ये सब अगर मैं आपको बताने लग गया उसमें बहुत टाइम चला जाएगा। तो मैं आपको नेक्स्ट पार्ट बना के इसी में बता दूंगा। पांच पार्ट के साथ मैं सीरीज को वाइंड अप कर दूंगा। ये फोर्थ पार्ट आप देख रहे हो, बाकी तीन के लिंक आपको इधर ही मिल जाएंगे। And thank you so much for watching this video. मुझे उम्मीद से ज्यादा जो है इस वीडियोज पे रिस्पॉन्स मिला, not in terms of views but comments बहुत ही अच्छा है। Solo trip मेरी पहली थी, तो मेरा Solo trip का एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्या कुछ टिप्स का आपको ध्यान रखना है, वो आ जाएगा नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.